हेलो दोस्तों, मैं SUJEET KUMAR। आज हम लोग डिस्कस करेंगे कि personal loan पे इनकम टैक्स में छूट हम लोग किस तरह से ले सकते हैं। आज इसी टॉपिक पे डिस्कस होगा। जी हाँ, आपने सुना होगा कि होम लोन और एजुकेशन लोन पे इनकम टैक्स में तो छूट मिल जाता है, बट personal loan पे इनकम टैक्स में छूट नहीं मिलता। लेकिन ऐसा नहीं है, आप personal loan पे भी इनकम टैक्स में छूट ले सकते हैं, उसका क्लेम कर सकते हैं। जी हाँ, आज इसी टॉपिक पे डिस्कस होगा। ठीक है, तो दोस्तों मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें ताकि इनकम टैक्स और जीएसटी से संबंधित टोटल, अ, जो है आप, आप लोगों के बीच हम वीडियो बना करके पेश करते रहें। Okay, thank you so much.
Hello दोस्तों, आज हम बात करेंगे personal loan. जी हाँ, लोन तो कई तरह के होते हैं, लेकिन आज हम personal loan पर कैसे इनकम टैक्स पर आप उसमें डिस्काउंट पा सकते हैं, इस विषय पर आज हम लोग चर्चा करते हैं। personal loan पर कैसे मिलती है इनकम टैक्स पर छूट? तो जी हाँ, कुछ टिप्स हैं, क्लेम है, जिनके माध्यम से आप personal loan पर भी इनकम टैक्स पर छूट ले सकते हैं। एजुकेशन लोन और होम लोन पर इनकम टैक्स पर आसानी से छूट मिल जाती है। वैसे personal loan पर भी टैक्स छूट ली जा सकती है। इसके लिए कुछ कंडीशन है। आज आपको यह बताना, मतलब ये आज इस चीज़ का बेनिफिट बताने के लिए इस पर रीड कर रहे हैं हम। ज़्यादातर लोगों को नहीं पता कि personal loan पर इनकम टैक्स छूट भी पाई जा सकती है। कई लोगों को तो सिर्फ यह पता होता है कि होम लोन, एजुकेशन लोन पर ही टैक्स छूट मिल सकती है। कुछ मौक़ों पे हम लोग जो है personal loan पे भी छूट पा सकते हैं। ओके, तो अब ये इस बात पे डिपेंड करता है कि हम उस पैसा जो लिए हैं, अ, personal loan का, उसको हम कहाँ इन्वेस्ट किए, किस पे हम एक्सपेंस किए हैं। ओके, तो इनकम टैक्स एक personal loan डिडक्ट को लेकर कोई भी प्रावधान नहीं है, लेकिन आप इस पर फिर भी राहत पा सकते हैं। अगर आपने personal loan का इस्तेमाल अपने बिजनेस के लिए किया है या फिर हाउस का कंस्ट्रक्शन में किया है या, या परचेज करने के लिए किए हैं, तो फिर उन एसेट्स में इन्वेस्ट किए हैं जो कि टैक्स छूट के दायरे में आती हो, आप personal loan पर भी छूट प्राप्त कर सकते हैं। जी हाँ। नेक्स्ट है कि अगर आप हाउस का कंस्ट्रक्शन में या परचेज करने में एक्सपेंस किए हैं मनी को, या सीधा समझिए कि अगर आप एक्सपेंस किए हैं किसी घर को ख़रीदने में या उसका कंस्ट्रक्शन या उसको बनाने में, ठीक ना, निर्माण करने में, तब क्या होगा कि अगर अपने personal loan का यूज अपने घर के निर्माण या फिर घर को खरीद परचेज करने में एक्सपेंस किए हैं, खर्च किए हैं, तो आप टैक्स में बेनिफिट ले सकते हैं। अगर हम इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग बात करें तो इनकम टैक्स की सेक्शन 20, अ, ये जो है धारा, ओके, धारा 24 के तहत राहत पा सकते हैं। अगर आप उस घर में रहते हैं तो 2 लाख रुपए तक, अप टू 2 लाख रुपीज़ तक जब टैक्स, अ, छूट पा सकते हैं। अगर घर को किराए पर दिया हुआ है और रेंट पे दिए हुए हैं तो कितना भी टैक्स छूट क्लेम कर सकते हैं, इसका कोई सीमा नहीं है। नेक्स्ट है इसमें अगर आप बिजनेस में इन्वेस्ट किए हैं तो personal loan को तो आप ब्याज तो आप ब्याज को आप खर्च के तौर पर दिखा सकते हैं, जिसे क्लेम किया जा सकता है, जिससे आपकी टैक्स की जो मतलब कि देनदारी में काफ़ी कमी देखने को मिलेगी और आपका प्रॉफिट भी बढ़ जाएगा। खास बात यह है कि इसमें किसी तरह का कैप लगाया नहीं जा गया है। इसका मतलब यह हुआ कि आप ब्याज को खर्च के तौर पे दिखा कर क्लेम किए जा सकते हैं। ओके, अगर आपने खरीदे हैं एसेट्स, एसेट्स यानी कि संपत्ति, अगर आपने personal loan लेकर की लेकर के यहाँ पे ज्वेलरी खरीदी या फिर नॉन रेजी मतलब कि नॉन रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी में निवेश किए हैं तो उस पर आप टैक्स में छूट पा सकते हैं। वैसे आप इस पर छूट उस साल नहीं ले सकते जिस साल ब्याज आपने पेड किए हैं। ओके, उस साल जिस साल आप ब्याज पेमेंट किए हैं। टैक्स बेनिफिट उस ईयर मिलेगा जब वो उस एसेट को आप सेल किया जाएगा, जब आप उस एसेट को सेल कीजिएगा, ठीक ना। खास बात तो यह है कि टैक्स छूट सिर्फ ब्याज पर दिया जाएगा, न कि मूलधन पर। personal loan का पैसा ऊपर दिए गए तीन एसेट्स के अलावा कहीं और निवेश किया गया तो उसमें टैक्स का फ़ायदा नहीं मिलेगा। जी हाँ, टैक्स में था फ़ायदा आपको तभी मिलेगा जब आप आ, उसमें जितने भी एसेट्स को घर को बनाने से लेकर के उसको खरीदने तक में, या नहीं तो किसी चीज़ को एसेट्स को परचेज करने में, यही सब चीज़ में जो आपको डिस्काउंट मिलेगा। Okay, thank you so much. आज ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन था जो हम आप लोगों के बीच प्रस्तुत किए। Okay, thank you so much. Channel को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। Okay, thank you.